कि अंभो तो कैसे हो सब उमेद करता हूं सब फीख होंगे दोस्तो जा साब देख सकते हो मेरे पीछ इंडिया के मेरा कैमें पहुंच गया हूं और आज हम आपको इंडिया के बार दींग ने बताने वाले हैं कंग में जंड लुट डाल करेक हो रही है और कभी अजहां हो जाती है कभी दूफ सब्सक्राइबिन बहुत हो जाती है कि कभी करत्व हो जाती मोसम बहुत अछा हो रहा है आज गा पर आप देख रहे हो几य सामने इंडिया-डेट इंडिया गेट के पास पहले से बहुत अच्छा हो गया है पहले साफ सपह इतनी नहीं होती थी आप सबस्पपै पहले से इंडिया गेट को अकिल भारति दिसमरक के नाम से भी जाना जाता है और यहां पर यहां पर यह वारीaden यहां बिल्कुल पीछ में सेंटर हो गयी कभी यहां पर भीड़ो जाती है बहुत जrias कभी यहां पर चीडं हो आप देख रहे हैं और राश्टेपती भवन है और यह च्रोड का नाम राजपत हुआ करता था इसका नाम नाम की राचपत से चेंज कर लिक रहे कर तबाै है ऑनोर भीस्क्र。 प्रवाल का टाइम लगा था हुड उनूपी सभ इसको बनाना शुरू किया था उनुसकों इकत्रीर इसको बना के टैयार कर दिया था यहाँ पेदरना ह बिल्कुल अलाओडस नहीं है पानी बिल्कुल अब साफ है पहले इस में बहुत बंदा पानी वह करता था इसके अंदर पानी बहुत काला पानी वह करता था और जो अधर देख रहे हैं उधर इसके बीचे शनार करते थे यह इंडिया और इसके बैक साइड में यह है इस्टाइचू आप सुभास चंद्रबोस यहां पर पहले नहीं था यहाल फिलालमी यहां पर लगाया गया है अब हम इसको आप जाके देखते हैं सुभास चंद्रबोस दोस्तों यह था इंडिया गेट जैसा आपने देखा है और यहां पर पहले की तरह कुछ भी नहीं है जब मैं 4-5 साल पहले यहां पर आया था तो यहां का नजारत कुछ और और यहां पर काफी कुछ चेंज हो गया है तो साफ सबस्पाई का यहां तो बहुत अच्फया ख्याल रहा गया है और यहां पर जो खाने पीने की चीज जो फूड़ बिःकता था फूट बात पहाए आप वह बिलकुल भी नहीं है यहां पे सिर्फ और सिफ साफ सभाई बहुत है और आप अच्छी तरह से यहाँ पर घुम सकते हो तो आपको वीडियो तो लाइक करनी है लेकिन आप चैनल भी जरूर सस्क्राइब करें